Hello friends, welcome to our YouTube channel Himachal update 247 पर। दोस्तों, Himachal update 247 YouTube channel पर आपको हिमाचल प्रदेश के प्रत्येक job news, Hamirpur board, Shimla board के एग्ज़ाम की notification, solve answer key, result notification, PDF, free exam study material video के माध्यम से उपलब्ध करवाया जाता है। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल का सदस्य बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक हमारे चैनल की हर एक वीडियो पहुंच सके। तो दोस्तों, ये जो हम आज एग्ज़ाम डिस्कस करने जा रहे हैं, ये एग्ज़ाम LABOUR INSPECTOR का है और इसका पोस्ट कोड 805 था। तो इसको हम डिटेल से डिस्कस करेंगे और उसके बाद जो है इसकी कट ऑफ के बारे में भी आपको बताएंगे। तो आपने अंत तक वीडियो को देखना है और आपने प्रश्न वेरीफाई करने हैं कि कितने प्रश्न आपने सही किए। तो सबसे पहला प्रश्न हमारे पास एच पी जी के का आता है। तो दोस्तों देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस क्रिकेटर ने 1017 मिनट के लिए बैटिंग क्रीज पर रुक कर विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो देखिए दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर जो है आपका कौन सा होगा? तो option number A Rajiv Nayyar. Next प्रश्न, तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि कैरियर पॉइंट यूनिवर्सिटी हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, तो ये है ऑप्शन नंबर डी, तो हमीरपुर इसका सही आंसर है। तो दोस्तों, ये जो आप प्रश्न देख रहे हैं ये सीरीज डी का जो है प्रश्न पत्र है, तो आप अपनी सीरीज के अनुसार मिलान कर सकते हैं प्रश्नों का। नेक्स्ट प्रश्न, हिमाचल प्रदेश में धौलासिद्ध जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी एजेंसी का कौन सी है? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, तो एस जे वी एन एल। तो नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, हिमाचल प्रदेश में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना किस वर्ष में प्रारंभ की गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी 1999 2000 के बीच। नेक्स्ट प्रश्न, सान और सुबू हिमाचल प्रदेश के किस जिले के लोक नृत्य हैं? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी लाहौल स्पीति। तो लाहौल स्पीति आप थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न, गोची उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मनाया जाता है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर जो है ए, तो ये मनाया जाता है केलांग में। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि प्रसिद्ध क्रांति जो क्रांतिकारी लेखक श्री यशपाल शर्मा हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित थे? तो इसका जो सही आंसर है हमीरपुर जिले से ये संबंध रखते थे। तो दोस्तों उसके बाद जो है कुछ रीजनिंग के प्रश्न आते हैं, तो इन्हें हम स्किप करेंगे। और देखिए दोस्तों, रीजनिंग और जो आपका इंग्लिश, हिंदी, ये तीन जो भी सब्जेक्ट से प्रश्न जितने भी आए हुए थे तो इन्हें हम जो है नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो आपने चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन जरूर प्रेस करना है। जब हम इसकी दू-, दूसरी नोट जो वीडियो डालेंगे तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो दोस्तों अब आते हैं हम जो है करंट अफेयर के ऊपर। तो सबसे पहला प्रश्न, तो सबसे पहला प्रश्न हमारे पास आता है, किस भारतीय राज्य ने हाल ही में लोगों को आवश्यक स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने के लिए मोबाइल वैन धन्वंतरी रथ प्रारंभ किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी गुजरात इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न, तो किस सोशल जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने हाल ही में भारत में इंटरेस्ट बिटवीन you अभियान प्रारंभ किया है? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए व्हाट्सएप। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, एक स्थान नीमू जो हाल ही में समाचार पत्रों में समाचारों में था, किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर जो है वो होगा ए सिंधु। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट अगर बात करें तो striped hairstreak and elusive elusive prince किस प्राणी की हाल ही में खोज की गई है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका जो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है तितली। नेक्स्ट प्रश्न, किस देश ने हाल ही में संवैधानिक संशोधन संशोधनों के लिए मतदान किया है जिसने इसके राष्ट्रपति को 2036 तक सत्ता में रहने की अनुमति दी है? तो देखिए दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो भी ऑप्शन नंबर सी होगा रूस। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, तो किस संगठन ने हाल ही में ग्लोबल जो एजुकेशन मॉनिटरिंग जीईएम रिपोर्ट जारी की है? तो इसका जो सही जवाब होगा option number B UNESCO UNESCO. तो उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें, सरकार द्वारा लगाए गए taxable floating rate savings bonds 2020 की अवधि कितनी है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी सात वर्ष। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट करंट अफेयर का प्रश्न, यूनाइटेड स्पोर्ट्स की स्पेस एजेंसी नासा ने हाल ही में अपने मुख्यालय को किस अमेरिकी इंजीनियर के नाम पर जो है पुनर्निर्मित करने की घोषणा की है? तो 25 का जो है ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए, तो मैरी डब्ल्यू जैक्सन। नेक्स्ट प्रश्न, कुशीनगर हवाई अड्डा जिसे हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित किया गया है, किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा होगा यूपी, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास है कि हाल ही में जो कांस फिल्म बाजार में भारतीय पवेलियन संयुक्त रूप से सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय और किस भारतीय संगठन द्वारा किया जा रहा है? तो इसका जो सही जवाब होगा एफ आई सी सी आई। तो दोस्तों उसके बाद कुछ इंग्लिश के प्रश्न हैं, इन्हें हम स्किप करेंगे, हिंदी को भी। तो जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे, देखिए जल्दी हम इसकी वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। नेक्स्ट अब हमारे पास आते हैं इंडिया जीके और वर्ल्ड जीके से संबंधित कुछ प्रश्न। तो देखिए दोस्तों, भारत का क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट प्रश्न, जनगणना 2011 के अनुसार दिल्ली के एनसीटी का जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर है। तो इसका जो सही आंसर होगा होगा ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए दोस्तों, इसका जो आंसर सी है नौ हज़ार तीन सौ चालीस। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय भारत की संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय ध्वज कब अपनाया गया? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय संविधान का संरक्षक कौन है? तो देखिए दोस्तों, 51 का जो है ऑप्शन नंबर डी होगा, सर्वोच्च न्यायालय। उसके बाद कौन सा मूल अधिकार नहीं है? तो देखिए दोस्तों, 52 का ऑप्शन नंबर जो है वो होगा संपत्ति का अधिकार, right right of property. Next प्रश्न, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद एक समान नागरिक संहिता से संबंधित है? तो देखिए दोस्तों, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 44। नेक्स्ट प्रश्न, वित्त आयोग किसके द्वारा संगठित होता है? तो देखिए दोस्तों, इसका जो सही आंसर होगा ये होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, निम्न में से कौन अखिल भारतीय सेवाओं के लिए भर्ती प्रक्रिया जो है परिचालित करता है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा, यूपीएससी। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों के लिए कितने सदस्य मनोनीत करता है? तो देखिए दोस्तों, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी चौदह। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि नीति आयोग है एक। तो देखिए दोस्तों, ये है ऑप्शन नंबर बी, नीति आयोग है कार्यकारी निकाय। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि भारतीय संविधान की छठी अनुसूची निम्न में से किस भारतीय राज्य पर लागू होती है? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, इन सभी पर। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सा संवैधानिक निकाय है? तो देखिए दोस्तों, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यह सभी। देखिए दोस्तों, कैग, चुनाव आयोग, यूपीएससी सभी जो है ये संवैधानिक निकाय हैं। नेक्स्ट प्रश्न कि भारतीय राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रति वर्ष मनाया जाता है। तो देखिए दोस्तों, इसका ऑप्शन नंबर ए होगा 25 जनवरी। नेक्स्ट प्रश्न, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है, किसके उत्पादन से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दूध। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये गई गई थी आपके, देखिए दोस्तों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो है ए, 1861 में। फूलों की घाटी किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न, रामकृष्ण मिशन संस्कृति संस्थान किस स्थान पर स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, कोलकाता। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, भारत किस संगठन का सदस्य नहीं है? तो फिर इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, आसियान का। नेक्स्ट प्रश्न, कौन बीमा क्षेत्र को विनियमित करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा होगा option number D, I R D A I. Next अगर हम बात करें, नेक्स्ट प्रश्न, भारत सरकार की मेघराज परियोजना निम्न में से किससे संबंधित है? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, तो आईटी क्षेत्र। नेक्स्ट प्रश्न, जुग आर है एक, तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, वायुयान। नेक्स्ट प्रश्न, कौन सी एक नवरत्न कंपनी है? तो देखिए दोस्तों, इसका सही आंसर होगा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, दोनों जो है ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। तो आकाश इज ए, तो आकाश है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सतह से वायु प्रक्षेपास्त्र। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो 71 प्रश्न हमारे पास आता है कि रा, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान किस वर्ष में प्रारंभ किया गया? तो इसका जो सही आंसर होगा 2009 में। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि कौन सा ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है? तो 72 का ऑप्शन नंबर जो होगा वो होगा डी, इनमें से कोई नहीं। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न क्योटो प्रोटोकॉल संबंधित है, तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी हरित गृह गैस उत्सर्जन से। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद वित्त विधेयक को धन विधेयक के रूप में परिभाषित करता है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, अनुच्छेद 110। नेक्स्ट प्रश्न, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय किस स्थान पर स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा option number A Geneva. Next प्रश्न, निम्न में से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? तो देखिए दोस्तों, खरीफ फसल जो मक्का, चावल, कपास, देखिए दोस्तों इन, इन सभी को अधिक पानी की आवश्यकता होती है, लेकिन गेहूं को कम पानी की आवश्यकता होती है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति किस वर्ष प्रारंभ हुई? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर जो है वो होगा बी, तो 2002 में। नेक्स्ट प्रश्न, आयुष सेवा में कौन सी सुविधा सम्मिलित नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number A allopathy. Next प्रश्न, एड्स होता है तो विषाणु के कारण, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट प्रश्न, कौन सा अधात्विक खनिज है? तो इसका सही जवाब होगा यह सभी। तो देखिए दोस्तों, माइका, जिप्सम, ग्रेफाइट, ये सभी जो है अधात्विक खनिज हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, उत्तराखंड उच्च न्यायालय के मुख्य पीठ कहाँ पर है? तो देखिए दोस्तों, ऑप्शन बी इसका सही होगा। भारत का नवीनतम सीमा सुरक्षा बल कौन सा है? तो सशस्त्र सीमा बल, ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। उसके बाद दोस्तों जो प्रश्न ये बचते हैं इन्हें हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट प्रश्न हम डिस्कस करने जा रहे हैं, तो ये जो प्रश्न हम डिस्कस करेंगे आप ये करेंगे हम जो है हिस्ट्री से जो प्रश्न आते हैं उन्हें हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ से 98 से हम जो है प्रश्नों को अब डिस्कस करेंगे। तो प्रश्न हमारे पास आता है, विश्व युवा कौशल दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी 15 जुलाई। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, मोहनजोदड़ो की खोज निम्न में से किस पुरातात्विक पुरातत्वज्ञ द्वारा की गई थी? तो 99 का ऑप्शन नंबर जो है बी होगा, आर डी बनर्जी के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, सिंधु घाटी लोगों के मुख्य नर देवता थे? तो Pashupati Mahadev, option number A इसका सही होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि उत-, उत्तर मीमांसा दर्शन किसके द्वारा दिया गया? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी गौतम। मथुरा किस महाजनपद की राजधानी थी? तो इसका सही जवाब होगा option number B Surasena. Next अगर हम बात करें कौन सा जैन धर्म के त्रिरत्नों में नहीं है, तो इसका सही जवाब होगा जो आपका ऑप्शन नंबर डी, तो ये था सम्यक मनोवृत्ति। देखिए दोस्तों, सम्यक विश्वास, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण ये थे, लेकिन ऑप्शन नंबर डी जो है वो नहीं था। नेक्स्ट प्रश्न, तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि ये जो अभिधम्म पिटक किस धर्म से संबंधित है? तो इसका सही जवाब होगा बौद्ध धर्म। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि ए, कौन सा बृहत शिलालेख कलिंग युद्ध से संबंधित है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी बृहत शिलालेख तेरह। नेक्स्ट प्रश्न कि कनिष्क किस वंश से संबंधित था? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी कुषाण वंश। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो किस चोल शासक ने श्रीलंका पर आक्रमण किया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी ये राजा राज प्रथम। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुस्लिम था, तो इसका जो सही जवाब होगा मोहम्मद बिन कासिम। उसके बाद मलिक कपूर किस दिल्ली सुल्तनत का समर्थक सेनापति था, समर्थ सेनापति था? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए होगा अलाउद्दीन खिलजी। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, कृष्णदेवराय किस मुगल शासक का समकालीन था? तो इसका सही आंसर होगा बाबर। नेक्स्ट प्रश्न, नक्शाबंदी सूफी सिलसिला किसे, किसके द्वारा स्थापित किया गया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि तारीख ए शेरशाही पुस्तक किसने लिखी? तो अब्बास खान सरवानी के द्वारा लिखी गई। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो किस सिख गुरु ने स्वर्ण मंदिर में अकाल तख्त का निर्माण किया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर जो होगा वो होगा option number C Guru Arjan Dev. Next प्रश्न, मंगल पांडे किस पैदल सेना से संबंधित था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चौंतीसवीं देसी पैदल सेना। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न कि जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका, अमृतसर में हुआ था ये। नेक्स्ट प्रश्न, विवेकानंद का मूल नाम था तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, तो ये है नरे नरेंद्र नाथ दत्त। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न कि बारडोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा Sardar Patel, option number D. उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, कौन सा हमारे सौरमंडल का निकटतम तारा है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो है वो होगा Proxima Centauri, option number A इसका सही आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, नाइफे परत पृथ्वी के अभ्यंतर के किस भाग में संबंधित है, किस भाग से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर सी कोर। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, कौन सा भरोसोथ ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर जो है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी बोसगोस बोसगेस। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, ताप प्रा जो प्रतिपन की घटना किस वातावरणीय परत में होती है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए क्षोभमंडल। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें, विषुवतीय जलवायु जोन किसके बीच पड़ता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो है वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए दस डिग्री से लेकर दस डिग्री एस तक, एस डिग्री दस डिग्री एन से लेकर दस डिग्री एस तक। नेक्स्ट प्रश्न, समान वर्षा वृष्टि वृष्टि को दर्शाने वाली समान रेखा कहलाती है? तो इसका सही आंसर होगा option number D isohyets, option number D इसका सही आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न, कौन सी अंटार्कटिका की सर्वोच्च चोटी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका आपका ऑप्शन नंबर जो है बी, तो विंस मैसीव। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, जब पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य एक सीधी रेखा में होते हैं तो कौन सा ज्वार भाटा उत्पन्न होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर इसमें ऑप्शन नंबर ए बृहत ज्वार भाटा। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो संयुक्त राज्य अमेरिका में डेंड्राइट किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका जो सही आंसर होगा option number A automobile. Next प्रश्न, कोंगो गणराज्य किस देश का नया नाम है? तो इसका सही आंसर होगा option number A Zaire. Next प्रश्न, यांग याप दर्रा किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी अरुणाचल प्रदेश। पश्चिम घाट को इसे भी जाना जाता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर ए सह्याद्री। उसके बाद मालाबार तट स्थित है, तो देखिए दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी कृष्णा, बेंगलुरु के से कन्याकुमारी के बीच, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी नदी अमरकंटक पठार से उत्पन्न होती है? तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी कृष्णा। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास जो प्रश्न आता है दोस्तों, देखिए कौन सी नदी अमरकंटक पठार से उत्पन्न होती है? तो इसका जो सही आंसर होगा आपका वो होगा ऑप्शन नंबर सी नर्मदा। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो ताता तातीपाका ऑयल रिफाइनरी स्थित है, तो इसका जो सही जवाब होगा option number D Andhra Pradesh में। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? तो देखिए दोस्तों ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा, इसमें जो है तैंतीस बाईस भाग हैं, एक सौ तैंतीस का ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची दल बदल निषेध विधि से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तो दसवीं अनुसूची। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय नागरिकता खो सकती है, तो इन सभी से ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक उपचार का अधिकार से संबंधित है? तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर जो है डी अनुच्छेद थर्टी टू। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि किस समिति की अनुशंसा पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य जोड़े गए थे? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो है डी, इसका सही आंसर है स्वर्ण सिंह समिति। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, तो स्फीति विद्यमान होती है, तो इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर जो है वो होगा ऑप्शन नंबर ए, समय के साथ कीमतों में सामान्य वृद्धि होती है। नेक्स्ट प्रश्न thirty nine one thirty nine, तो पद मिस, मिश्रित अर्थव्यवस्था दर्शाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा आपका दोस्तों वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, निजी एवं सार्वजनिक दोनों की उपस्थिति। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो राष्ट्रीय सकल राष्ट्रीय उत्पाद की गणना के दौरान निम्न में से किसकी जो आवश्यकता नहीं होती? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, नागरिकों की प्रति व्यक्ति आय। तो दोस्तों इस वीडियो का अगर आपको पीडीएफ चाहिए होगा तो आपको TELEGRAM GROUP का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो वहाँ से आप जो है इसे डाउनलोड कर सकते हैं। TELEGRAM GROUP को भी आपने जरूर से ज्वाइन करना है। तो नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें, स्वर्ण पट स्वर्ण पाठ मान से संदर्भित है, तो इसका जो सही जवाब होगा होगा ऑप्शन नंबर सी, मान के मापक के रूप में स्वर्ण से। नेक्स्ट प्रश्न, अभ्यांश है, तो इसका जो सही जवाब होगा क्वाइटा, तो क्वाइटा इज, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, तो आयात की मात्रा पर प्रतिबंध। द्वितीय पंचवर्षीय, नेक्स्ट प्रश्न, द्वितीय पंचवर्षीय योजना में किसे प्राथमिकता दी गई? तो देखिए दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, भारी उद्योगों को। और पहली पंचवर्षीय में आपने कमेंट कर कर बताना है कि किस जो है योजना में प्राथमिकता दी गई थी पहली पंचवर्षीय योजना में। नेक्स्ट प्रश्न, अपलेखक से संदर्भित है, तो 44 का ऑप्शन नंबर जो है वो होगा डी, जोखिम सुनिश्चित करने का कार्य। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो वायरस के बारे में क्या बिना अपवाद के सही है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, ये केवल पोषी कोशिकाओं में गुणित हो सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न, पादप जिससे कोका और चौ-, चॉकलेट प्राप्त होते हैं तो है एक, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, तो बहुत बड़ा पेड़। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न है हमारे पास जो क्वारंटीन नियमन संबंधित है, तो क्वारंटीन जो नियमन संबंधित है तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, तो रोगी जीव के प्रवेश को रोकने से, ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न, कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता को दूर किया जा सकता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर जो है सी, इसका सही आंसर होगा प्रभावित व्यक्ति को ताज़ा ऑक्सीजन से ले जाकर। नेक्स्ट प्रश्न, जीरो फैक्थेलामिया किस विटामिन की कमी से हो, होता है? तो इसका सही जवाब होगा option number A, vitamin A. मानव वयस्क में सामान्य रक्त आय-, आयतन कितना होता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, 5 लीटर। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें, यूरिन के स्त्रवण को सर्वार्थित करने वाली औषधि कहलाती है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, तो डाईयूरेटिक। नेक्स्ट प्रश्न, सर्दियों में एक मोटे साठ की अपेक्षा दो पतले साठ गर्म क्यों रख रख सकते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर जो है बी, तो वायु की परत दो साठ के बीच ऊष्मारोधी माध्यम के रूप में कार्य करती है। उसके बाद 153 की इंद्रधनुष किसके कारण बनता है? तो देखिए दोस्तों, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, आवर्तन और विक्षेपण। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो बारिश के दिनों में ध्वनि लंबी दूरी तक सुनाई देती है क्योंकि, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ध्वनि नरम ध्वनि नरम वायु में तेज चलती है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न, विद्युत बल्ब के फिलामेंट के लिए टंगस्टन का प्रयोग होता है क्योंकि, ऑप्शन नंबर इसका होगा आपका जो डी, तो इसका गलनांक अति उच्च है। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो परमाणु रिएक्टर में शीत शीतलक के रूप में किसका प्रयोग होता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, जल। नेक्स्ट प्रश्न, प्रघात अवशोषक प्राय स्टील के बने होते हैं क्योंकि, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इसे उच्च प्रतिस्था होती है। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, भारत की कुल जनसंख्या में हिमाचल प्रदेश का प्रतिशत कितना हिस्सा है? तो देखिए दोस्तों, ये एच पी जी के प्रश्न आते हैं, तो इसमें ऑप्शन जो होगा वो होगा आपका A, zero point five seven percent. Next प्रश्न, हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा क्षेत्रफल के अनुसार विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी होगा लाहौल स्पीति। नेक्स्ट प्रश्न, कौन सा पहाड़ी दर्रा कांगड़ा और भरमौर को जोड़ता है? तो ऑप्शन नंबर सी होगा चंबा। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें, दामी घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर जो है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका option number A Bilaspur. Next अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न आता है कि श्री श्री गट्टिगू झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number D Kullu. Next प्रश्न की अगर हम बात करें, बुशहर रियासत की राजधानी किस स्थान पर स्थित थी? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका option number D Kamru. Next प्रश्न, भगत राज्य का अंतिम शासक था, तो इसका जो भागत राज्य का अंतिम शासक था तो इसका ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी होगा दुर्गा सिंह था। नेक्स्ट प्रश्न, बिलासपुर का पुराना नाम तो सभी को पता होगा ब्यासपुर। धौला पर्वत को लोकप्रिय रूप से जाना जाता है तो इसका ऑप्शन नंबर डी होगा मौलांग पर्वत। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न, हिमाचल प्रदेश का कौन सा मंदिर भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के अधीन जो है संरक्षित स्मारक है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर जो है इसका होगा डी, इनमें से कोई नहीं, सॉरी, इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हडिम्बा देवी मंदिर जो कुल्लू जिले के अंतर्गत पड़ता है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो भाई दो ना पाई दो किस आंदोलन के दौरान दिया गया नारा था? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी समझौता आंदोलन। तो दोस्तों इस वीडियो का अंतिम प्रश्न, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अगर आपको अच्छी वीडियो लगी हो तो लाइक जरूर इसे करें, और आपको नेक्स्ट पार्ट जल्दी ही जो है हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से बताया जाएगा, और जो हमारी अगली वीडियो आएगी उसमें आपको कट ऑफ के बारे में भी पूरा डिटेल से बताया जाएगा कि इसकी कट ऑफ कितनी जाएगी। तो दोस्तों अपने नंबर आपने कमेंट कर कर बताने हैं, और यदि किसी क्वेश्चन में आपको मिस्टेक लगती है, गलत बताया गया हो, तो उसे आपने कमेंट कर कर जरूर बताना है। तो नेक्स्ट प्रश्न, जनवरी छब्बीस उन्नीस सौ अड़तालीस को हिमाचल प्रदेश अंतरिम सरकार की अध्यक्षता किसने की थी? तो देखिए दोस्तों इसका जो सही जवाब होगा होगा शिवानंद रमौल के द्वारा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो धन्यवाद।